नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का Sameer Pathshala में। दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम एक प्ले को कवर करने वाले हैं जिसका नाम है Arms and The Man. ये प्ले दोस्तों लिखा है George Bernard Shaw ने। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको Arms and The Man के सारे के सारे Key Facts, इसके करेक्टर और इसकी समरी को दोस्तों समझाऊंगा। तो थोड़ी सी वीडियो लंबी हो जाएगी, वीडियो के अंत तक बने रहें। मैं कोशिश करता हूं कि सारी की सारी चीजें दोस्तों आपको समझाता हुआ चलूं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं इसके Key Facts की। ये जो पिक्चर है दोस्तों ये किसकी है? George Bernard Shaw की ये पिक्चर है। देखिए यहां पर इसका नाम है। और George Bernard Shaw जो थे, इनका जन्म दोस्तों 1856 में हुआ था और इनकी डेथ जो है दोस्तों 1950 में हो गई थी। ये चीजें आपको याद रखनी है क्योंकि इनके डेथ से या बर्थ से एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है। बात करते हैं अदर Key Facts की। दोस्तों इसका जो फुल टाइटल है वो है Arms and The Man. इसका कंप्लीट टाइटल जो है Arms and The Man ही है, जो हम दोस्तों पढ़ते हैं। इसको फर्स्ट टाइम प्रोड्यूस किया गया था दोस्तों 21 अप्रैल 1894 में। इसका अगला Key Fact है दोस्तों, ये एक कॉमेडी है। यदि
जोनर पूछा जाए
एग्जाम में कि ये क्या है, तो दोस्तों ये एक कॉमेडी है जिसको George Bernard Shaw ने थ्री एक्स में लिखा था। तो यहां से दो क्वेश्चन तैयार होते हैं आपके। पहला क्वेश्चन यदि आपसे पूछा जाता है एग्जाम में कि ये George Bernard Shaw के द्वारा लिखी हुई the arm Arms and the Man जो है वो क्या है, तो आपको इसका देना है दोस्तों आंसर कॉमेडी। यदि क्वेश्चन दूसरी तरीके से पूछा जाए कि Arms and The Man जो George Bernard Shaw ने लिखी है वो कितने एक्ट में लिखी है, तो आपको दोस्तों इसका थ्री एक्ट में आंसर करना है। ठीक, बढ़ते हैं आगे। यहां पर एक करेक्टर आपको देखने के लिए मिल रहा है इस प्ले का, जिसका नाम है दोस्तों रेना। इस करेक्टर को मैंने Key Facts में क्यों रखा है दोस्तों, क्योंकि ये हीरोइन है इस प्ले की। ठीक है, तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। अगला करेक्टर है दोस्तों इस प्ले का हीरो। इस प्ले के हीरो का नाम है दोस्तों ब्लंटसली। देखिए यहां पर इस शब्द को अलग-अलग लोग अलग-अलग तरीके से प्रोनाउंस करते हैं। यदि आपको लगता है कि मैं इसे गलत तरीके से प्रोनाउंस कर रहा हूं तो दोस्तों आप इसे अपने तरीके से बोल सकते हैं। मैं इस प्ले के अंदर इसे ब्लंटसली बोलूंगा। I hope ये चीजें जो मैं बता रहा हूं आपको समझ में आ रही हैं। इसकी सेटिंग जो हुई है दोस्तों बल्गेरिया नाम की एक जगह पर हुई है। तो ये हैं दोस्तों इसके सारे के सारे Key Facts. अब बात कर लेते हैं इस प्ले के करेक्टर्स की। दोस्तों करेक्टर की पूरी लिस्ट आपके सामने है। एक और चीज, जिस तरह से आजकल एग्जाम बनाए जाते हैं उसमें आपको दो चीजें ध्यान रखनी है कि हमें छोटी से छोटी चीजें जो हैं वो पता करते हुए चलना है कि क्या इस प्ले के अंदर हुआ था, ठीक, पहली चीज। दूसरी चीज ये, आजकल जो है मेजर करेक्टर नहीं पूछे जाते हैं दोस्तों एग्जाम में, माइनर करेक्टर पूछे जाते हैं। इस प्ले के अंदर जो है ज्यादा करेक्टर्स तो नहीं है, बहुत ही आसानी से आप लोगों को समझ में आ जाएंगे। सबसे पहले करेक्टर की बात करते हैं दोस्तों, मेजर पोल पैटकॉफ। ये इस प्ले का दोस्तों पहला करेक्टर है जो कहां पर रहते हैं दोस्तों, बल्गेरिया में दोस्तों रहते हैं। और ये एक चीफ हैं, किसमें, बल्गेरियन आर्मी में ही दोस्तों ये एक प्रमुख मेजर हैं। ठीक है, यहां तक आपको समझ में आ रहा है। जो मेजर पैटकॉफ हैं ये बल्गेरिया में रहने वाले एक व्यक्ति हैं जो बल्गेरियन आर्मी के चीफ हैं, मेजर हैं। ठीक है दोस्तों, अब इनके बारे में एक और चीज बता देता हूं मैं। इनका घर जो है ऐसी जगह पर बना हुआ है जहां से नेचर को अच्छी तरह से देखा जा सकता है। मतलब जब अगर इनके घर से देखें तो पहाड़ी क्षेत्र भी दिखेगा, घाटियां भी दिखेंगी, बर्फ जब गिरती है तो अच्छी तरह से वो दिखती है। मतलब नेचर की जो सुंदरता होती है उसको अच्छी तरह से निहारा जा सकता है इनके घर से। तो ये मैं आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि ये चीजें आपको प्ले में आगे देखने के लिए मिलेंगी। कैथरीन पैटकॉफ, कैथरीन पैटकॉफ जो है दोस्तों इनकी वाइफ का नाम है। किसकी वाइफ का नाम? पोल पैटकॉफ की वाइफ का नाम कैथरीन पैटकॉफ है। अगला करेक्टर है दोस्तों रेना। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है Key Facts के दौरान जो ये रेना है दोस्तों, ये जो है इस प्ले की हीरोइन है। क्या है दोस्तों, इस प्ले की हीरोइन है और पोल पैटकॉफ की बेटी है। इसकी माता का नाम जो है दोस्तों कैथरीन है। अब जहां पर मिस्टर पैटकॉफ का दोस्तों, मेजर पैटकॉफ का घर बना हुआ है, उस घर के ऊपर वाले माले में, मतलब कि दोस्तों फर्स्ट फ्लोर पर ये रेना रहती है और इसके कमरे के बाहर एक बालकनी है जहां से ये ब्यूटी देखती है। किसकी? नेचर की ब्यूटी को देखती है। इसके जो कमरा है वहां से जो है पहाड़ों की पीक दिखाई देती है, चोटी दिखाई देती है, वो नीचे तक नहीं दिखाई देते। जब भी बारिश होती है, स्नो गिरती है या फिर नेचर का जो दृश्य है, ये रैना जो है उसको डेली देखती है और उसको देखने की ये आदी हो चुकी है। अगला करेक्टर है दोस्तों निकोला। निकोला जो है मेजर पैटकॉफ के यहां पर दोस्तों एक मेल सर्वेंट है। दोस्तों आप लोगों से मैं एक प्रार्थना करूंगा, आग्रह करूंगा कि ये सर्वेंट की स्पेलिंग जो है आप इसे ध्यान से देख लें, क्योंकि ये स्पेलिंग एग्जाम में पूछी जा सकती है। एग्जाम हमें गलती करके देता है दोस्तों यहां पर ई लगाकर, तो आप लोगों को सर्वेंट की स्पेलिंग का ध्यान रखना है। तो निकोला जो है दोस्तों ये मेजर पैटकॉफ के यहाँ मेल सर्वेंट है। इनके यहाँ पर एक फीमेल सर्वेंट भी है जिसका नाम है दोस्तों लूका। ठीक है, ये लूका जो है दोस्तों फीमेल सर्वेंट है इस फैमिली की। अब मैं आपको इस लूका के बारे में बता देता हूं दोस्तों। ये एक नौकरानी तो है, एक फीमेल सर्वेंट तो है, लेकिन ये बहुत ही ज्यादा सुंदर है। लोअर क्लास से तो ये बिलोंग करती है, लेकिन ये इसकी सोच जो है बड़ी ही ऊंची है। ये जानती है कि कैसे इसे अपनी ब्यूटी का इस्तेमाल करना है। हमारे प्ले की जो हीरोइन है रेना, उससे भी ज्यादा दोस्तों ये लड़की सुंदर है। आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि अगर इस प्ले की सबसे सुंदर लड़की है तो वो कौन है, लूका ही है। और ये अच्छी तरह से जानती है इसे अपनी सुंदरता का किस तरह से इस्तेमाल करना है। अगला करेक्टर है दोस्तों सर्जियस सारानोफ। सर्जियस सारानोफ जो है दोस्तों बल्गेरियन आर्मी के अंदर ही क्या है, मेजर है, और ये रेना के दोस्तों मंगेतर भी हैं साथ में। अब ये पॉल जो है, मेजर पेटकोफ जो है दोस्तों, इन्होंने अपनी बेटी रेना की सगाई की हुई है, किससे, सर्जियस से की हुई है। क्योंकि ये पहली बात तो इनकी तरह ही मेजर हैं आर्मी में, दूसरी बात ये बहुत ही पैसे वाले हैं। लेकिन दोस्तों मेजर पेटकोफ को इस सर्जियस की एक बात बिल्कुल पसंद नहीं आती, वो ये है कि वो लगातार जो है अपने प्रमोशन की बात करते रहते हैं मेजर पेटकोफ से। मेजर पेटकोफ जो है वो चीफ हैं, मतलब प्रमुख हैं आर्मी के, तो ये प्रमोशन करा सकते हैं। इसीलिए ये सोचता है कि जो सर्जियस सोचता है कि मेजर पेटकोफ जो हैं वो मेरी प्रमोशन करा दें। तो दोस्तों अभी प्ले की स्टार्टिंग में जो है सर्जियस ये रेना का मंगेतर है। अगला करेक्टर है दोस्तों कैप्टन ब्लेंडसली। ये दोस्तों कहानी का हीरो है। इसका नाम भी दूसरे एक्ट में जाकर दोस्तों खोला जाता है, बिल्कुल अंत में जाकर इस कहानी के अंदर इसका ब्लेंडसली का नाम जो है वो बाद में खोला जाता है। अब दोस्तों ये कहानी का हीरो कैसे बना, ये तो जब हम कहानी को पढ़ेंगे तभी हम लोगों को पता चलेगा। सारे के सारे करेक्टर्स मैं अच्छी तरह से इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि करेक्टर्स से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला करेक्टर है दोस्तों रशियन ऑफिसर। इस करेक्टर का जो एक्शन है हमें देखने के लिए मिलेगा जब ही जब हम प्ले की कहानी को पढ़ेंगे। दोस्तों एक और बात, जब आप George Bernard Shaw के प्ले पढ़ने लगेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो George Bernard Shaw के प्ले हैं उनमें एक्शन हमें बहुत कम दिखाई देता है, वो बातें बहुत ज्यादा करते हैं। तो आपको ये चीजें George Bernard Shaw के हर एक प्ले में देखने के लिए मिलेगी कि उनके प्लेस के अंदर एक्शन जो है वो बहुत कम होता है, बातें बहुत ज्यादा होती हैं। तो शुरू करते हैं दोस्तों इस प्ले की कहानी को। सबसे पहले दोस्तों ये जान लीजिए कि यहां पर सर्बो बल्गेरियन वॉर चला हुआ है दोस्तों। किस किस दो सेना के बीच में, दो देशों के बीच में। पहली सेना है जो है वो सर्बिया की है और दूसरी सेना जो है वो बल्गेरिया की है। अब दोस्तों एक चीज यहां पर जानने वाली और है, जो बल्गेरिया है उसे रशियन सेना जो है वो सपोर्ट कर रही है और सर्बियन सेना को कौन सपोर्ट कर रहा है दोस्तों, ऑस्ट्रिया की सेना जो है वो सपोर्ट कर रही है। I hope यहां से अगर क्वेश्चन बनता है कि वॉर जो है कौन सी सेना के बीच में चल रहा था, तो आप ये बता देंगे कि सर्बो बल्गेरियन सेना के बीच में वार चल रहा था। तो दोस्तों शुरू करते हैं इस कहानी को।
ये सारे करेक्टर आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। शुरू करते हैं अब कहानी को, जो दोस्तों ध्यान से बहुत ही अच्छी तरह से सुनना है। दोस्तों ये कहानी शुरू होती है रात के एक नज़ारे से, मतलब शाम में ये कहानी शुरू होती है रेना पेटकोफ के दोस्तों कमरे से। इस लड़की का नाम जो है कंप्लीट रेना पेटकोफ है, क्योंकि इसके पिता का नाम भी दोस्तों पेटकोफ है। इसके कमरे से कहानी शुरू होती है। रेना अपने कमरे में होती है, तभी दोस्तों इसकी माँ कैथरीन इसके पास आती है, रेना के पास, और कहती है कि रेना मैं तुम्हारे लिए एक खुशखबरी लेकर आई हूं। तुम्हें पता है कि हमारी सेना ने जो है इस सर्बियन सेना को हरा दिया है, हमारी सेना ने सर्बियन सेना को हरा दिया है। और इसको हराने में जो मेन रोल है वो किसका है? घुड़सवार सेना का है। और जो घुड़सवार सेना का नायक है वो कौन है? तो तुम्हारा होने वाला हस्बैंड जो सर्जियस है वो उसका नायक था। तो दोस्तों अगर वार के नायक का क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि वार में जो नायक था वो कौन था, तो वो दोस्तों सर्जियस है। जो वार का जो हीरो है ना वो सर्जियस है, और जो प्ले का हीरो है वो बिलेंटसली है। तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। एग्जाम आपसे कंफ्यूज करने के लिए पूछेगा कि वॉर का जो हीरो है वो कौन है या फिर प्ले का जो हीरो है वो कौन है। तो आपको ध्यान रखना है जो प्ले का हीरो है वो बिलेंटसली है और वॉर का जो हीरो है दोस्तों वो सर्जियस है। ठीक है, उसकी माता आके उसे इंफॉर्मेशन देती है कि तुम्हारे होने वाले पति ने बहुत ही बहादुरी से इस युद्ध को जीत लिया है। जाते जाते ये कैथरीन अपनी बेटी रेना से कहती है कि जो सर्बियन सेना के कुछ सैनिक हैं वो हमारे इलाके में छुपने के लिए आ गए हैं, तो तुम अपने दरवाजे और खिड़कियां बंद रखना। तो दोस्तों ये कैथरीन जो है अपनी नौकरानी लूका को बुलाती है और कहती है कि लूका तुम रेना के सारे खिड़की दरवाजों को बंद कर दो। जैसे ही ये लूका दोस्तों रेना के कमरे के खिड़की दरवाजे बंद करने के लिए आगे बढ़ती है तो ये रेना कहती है कि लूका तुम्हें मेरे कमरे के खिड़की दरवाजे बंद करने की कोई जरूरत नहीं है, मैं उन्हें खुद बंद कर लूंगी। ऐसी बात बोलने के बाद दोस्तों कैथरीन और लूका ये दोनों दोस्तों रेना के कमरे से बाहर चले जाते हैं और इनके जाने के बाद दोस्तों रेना अपना अंदर से दरवाजा जो है वो लॉक कर लेती है है और अंदर ये अपने नाइटी पहन लेती है, मतलब जो नाइट के कपड़े होते हैं इसके वो पहन लेती है और ये सारी लाइट अपने कमरे की बंद कर देती है। बंद करने के बाद दोस्तों ये एक मोमबत्ती जलाती है। मोमबत्ती जलाने के बाद ये एक किताब हाथ में उठाती है ताकि इसे पढ़ने के बाद नींद आ जाए। लेकिन जैसे ही ये किताब पढ़ना स्टार्ट करती है तो इसे याद आती है अपने बहादुर होने वाले पति की सर्जियस की। ये सर्जियस का फोटो उठाती है और उससे बात करने लगती है कि सर्जियस तुम इतने बहादुर हो, क्या तुम सही में इतने बहादुर हो? अगर तुम इतने बहादुर हो तो मैं तुम्हारे जैसी जो है वो कभी नहीं बन सकती। तो दोस्तों ये जो सर्जी, सर्जियस की फोटो है उसी से बातें करती करती सो जाती है। इसको पता ही नहीं चलता कि ये कब सो गई। तो इसके कमरे के जो है खिड़की दरवाजे वो खुले रह जाते हैं और इसके कमरे में मोमबत्ती जल रही होती है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इस इलाके में, बुल्गारिया के इलाके में जो है कुछ सैनिक सर्बियन सेना के आ गए हैं, वो छुपने के लिए आ गए हैं। सोने के थोड़ी देर बाद दोस्तों इस रैना को जो है गोलियां चलने की आवाज आती है। जैसे ही गोलियां चलने की आवाज आती है तो ये रैना उठती है और जो जल रही मोमबत्ती है उसको पहले बुझाती है। उसको बुझाने के बाद अपने कानों में उंगलियां डालती है और चद्दर तानती है और सो जाती है। अब दोस्तों जो ये भाग रहा सैनिक होता है वो कौन है, वो क्या देखता है कि शाम के समय एक लड़की रैना जो है वो अपने उस पे खड़ी हुई थी छज्जे पे, तो वो वही मकान को चुनता है वो और पाइप के सहारे चढ़ के उसके कमरे तक पहुंच जाता है। अब दोस्तों जैसे ही वो सैनिक इसके कमरे तक पहुंचता है तो उसे अंधेरा ही अंधेरा दिखाई देता है। जैसे ही अंधेरा दिखाई देता है तो वो देखने के लिए जो दोस्तों कुछ जलाने के लिए ढूंढता है, जैसे मोमबत्ती या माचिस जलाने के लिए ढूंढता है। अब इस रैना को भी एहसास हो जाता है कि उसके कमरे में दोस्तों कोई घुस आया है। इस रैना को एहसास होता है। उस जो सैनिक है उसको वहां पर माचिस पड़ी हुई मिलती है। जैसे ही वो दोस्तों माचिस जलाता है तो ये रैना उठकर बाहर भागने की कोशिश करती है। तो रैना से वो कहता है कि अगर तुमने बाहर भागने की कोशिश की या चिल्लाने की कोशिश की तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। अब दोस्तों वो सैनिक जो है रैना के ऊपर बंदूक तान देता है। अब ये रैना जो है वहीं पर रुक जाती है और वो सैनिक उससे कहता है कि तुम जो है अब मोमबत्ती जलाओ। अब ये रैना जो है मोमबत्ती जलाती है। जैसे ही दोस्तों ये रैना उस सैनिक को देखती है, वो थोड़ा गंदा सा हुआ रहता है, थका हुआ सैनिक होता है दोस्तों। तो ये रैना मोमबत्ती जलाती है और उसके बाद जो है वो सैनिक रैना को देखता है। अब वो देखता है कि रैना ने दोस्तों अभी कपड़े कंप्लीट पहने हुए नहीं है। वो रैना अपनी पिस्तौल फेंक देता है और कहता है कि तुम सबसे पहले अपने कपड़े पहनो। तो इसके बाद दोस्तों वो सैनिक बताता है कि जो पिस्तौल मेरे पास थी ना उसमें तो कारतूस ही नहीं थे। तो दोस्तों ये रैना सोचती है कि ये डरपोक किस्म का सैनिक है क्या। तो वो कहता है कि जो लोग वॉर में पिस्तौल बारूद भरकर अपनी जेबों में जाते हैं, मैं इस तरह का सैनिक नहीं हूं। जब मैं वॉर में जाता हूं तो मैं अपनी जेबों में बारूद भर के नहीं लेके जाता, मैं अपनी जेबों में चॉकलेट भर के लेके जाता हूं। और जो वॉर में लड़ रहे सैनिक होते हैं उनमें से दस में से तो ये भी नहीं पता होता कि वो लड़ क्यों रहे हैं। उन्हें सिर्फ ये सिखाया जाता है कि तुम्हें उस सेना के सैनिकों को मारना है। जैसे कि मैं हूं, मैं भी एक हायर किया गया सोल्जर हूं, मैं स्विस की सेना से बिलोंग करता हूं और जो लड़ रहा है किसकी सेना के लिए, सर्बिया की सेना के लिए ये लड़ रहा था सैनिक। तो दोस्तों ये बताता है रैना को कि ये जो सैनिक है वो सर्बिया की सेना का आ, मेंबर नहीं है, वो स्विट्जरलैंड का एक मेंबर है और वहां का एक जनरल सैनिक है जिसे हायर किया गया था सर्बिया की सेना के द्वारा लड़ने के लिए। तो दोस्तों ये बहुत सारी कहानी वार के बारे में बताता है। रैना को ये वार की स्टोरी सुनने के बाद थोड़ा थोड़ा ये सैनिक पसंद आने लगता है। अब ये रैना पूछती है किससे, सर्जियस के बारे में पूछती है उस सैनिक से कि जो मेरा होने वाला हस्बैंड है मैं उसके बारे में क्यों ना इससे कुछ थोड़ी सी जानकारी लूं। तो दोस्तों ये रैना को बताता है सैनिक कि जो सर्जियस है वो एक कायर किस्म का इंसान है, वो अपने से कमजोर सैनिकों को हमेशा मारता रहा है। तो दोस्तों ये बात रैना को अच्छी नहीं लगती सुनने के सुनने में कि उसके पति की, होने वाले पति की जो है कोई आलोचना कर रहा है। तो दोस्तों जो सैनिक अभी रैना के कमरे में आया हुआ है वो बहुत ज्यादा थका हुआ है और उसे भूखा भी है। वो कहता है कि क्या मुझे तुम्हारे पास से कुछ खाने के लिए मिल सकता है। तो अब ये रैना समझ ही चुकी होती है कि इसे जो है चॉकलेट बहुत पसंद है। तो जो जितनी भी रैना के पास जो है चॉकलेट रखी हुई होती है तो वो सारी की सारी चॉकलेट उठा, उठा के उस सैनिक को दे देती है। वो सैनिक इन सारी की सारी चॉकलेटों को खाने लग जाता है। तो दोस्तों इन दोनों की बातें होने लगती हैं। रैना को दोस्तों ये जो सैनिक है वो पसंद आने लगा है, मतलब रैना उससे प्यार करना स्टार्ट कर चुकी होती है। अब दोस्तों जैसे ही सैनिक और रैना के बीच में बातें हो रही हैं तो इनके दरवाजे पे एक दस्तक होती है जिसमें ये लूका आवाज देती है कि मैडम आपके कमरे की कुछ रशियन ऑफिसर जो हैं वो तलाशी लेना चाहते हैं, उन्हें संदेह है कि भगोड़ा सैनिक जो है आपके कमरे में छुपा हुआ है। तो उनके साथ में दोस्तों रशियन सैनिक लूका और कैथरीन होते हैं। तो पहले तो रैना कहती है कि यहां पर कोई भी नहीं आया है, लेकिन बाद में वो लोग फोर्स करते हैं कि नहीं हमें तो तलाशी लेनी है। तो रैना के साथ जो सैनिक है वो डर जाता है कि कहीं उसे ये सैनिक पकड़कर मार ना दे। तो रैना उस सैनिक से कहती है कि तुम डरो मत, तुम इस इलाके के सबसे अमीर घर में हो और मैं तुम्हें बचा लूंगी, तुम्हें डरना बिल्कुल भी नहीं है। तो रैना क्या करती है दोस्तों, उसे पर्दे के पीछे छुपाती है और वो दरवाजा खोलकर आती है और आकर वो उस पर्दे के आगे खड़ी हो जाती है जिस पर्दे के पीछे वो सैनिक छुपा हुआ होता है। तो सारे के सारे रशियन ऑफिसर जो हैं यहाँ की तलाशी लेते हैं और उन्हें वहां पर कोई भी नहीं मिलता, वो सब जाने लगते हैं। जैसे ही सभी लोग जाने लगते हैं तो लूका लूका को बिस्तर पर पड़ी हुई पिस्तौल दिखाई देती है। वो सोचती है कि यहां पर मानो या ना मानो कोई तो आया है। जब ये सभी लोग वहां से चले जाते हैं, लूका को ये संदेह तो रहता ही है कि यहां पर कोई ना कोई आया है, लेकिन वो किसी से कुछ नहीं कहती, वो भी वहां से चली जाती है। तो दोस्तों ये जो रैना है अपने कमरे का दरवाजा बंद कर देती है और उस सैनिक को बाहर आकर आने के लिए कहती है और कहती है कि तुम जो है इस पाइप से, जिस पाइप से तुम आए हो इसी पाइप से उतर के चले जाओ। तो फिर उसको जाने से वो रोक लेती है। वो कहती है कि यदि तुम इस पाइप से उतर के जाते हो तो फिर तुम फिर मरने का तुम्हारा डर होगा, इसलिए तुम यहीं रुको, मैं अपनी माता को बुलाकर लेके आती हूँ, वो किसी ना किसी तरह की हमारी हेल्प करेंगी। तो दोस्तों ये रैना अपनी माता को बुलाकर लाती है। अब वो उससे क्या कहती है कि माता मेरे कमरे में जो सैनिक है ना उसकी मदद मैंने कर दी है, अब किसी भी तरह से इस सैनिक को यहां से भेजो। तो दोस्तों रैना की मां कैथरीन कमरे में आती है रैना के साथ और जब आती है तो वो पाती है कि वो सैनिक जो है थका हुआ तो था ही, अब रैना के बेड पर ही सो गया है। अब पहले तो जो कैथरीन है वो उस सैनिक को क्या कहकर बुलाती है, सर कहकर बुलाती है कि सर उठ जाइए। लेकिन जब वो सैनिक बहुत ज्यादा थका हुआ है तो इतनी आसानी से तो उठेगा नहीं। अब दोस्तों वो कैथरीन जो कहती है अब उसे जानवर कह के बुलाती है कि जानवर उठ। तो ये बात दोस्तों रैना को जो है अच्छी नहीं लगती। रैना अपनी मां से कहती है कि तुम इसे इस तरह से मत उठाओ, इसे अगर तुम्हें उठाना ही है ये आप पुअर डार्लिंग कह के इसे उठाओ। ये शब्द सुनकर कैथरीन जो है बड़ी ही आश्चर्य में आ जाती है कि रैना के दिल में इतना सॉफ्ट कॉर्नर इस सैनिक के लिए कैसे आया। तो दोस्तों इसको ये सोने देते हैं इस रात, यहीं पर ये रैना के कमरे में सो जाता है। जब अगली सुबह होती है तो कैथरीन और रैना इसे यहां से जाने के लिए कहते हैं सैनिक को। सैनिक को जाने से पहले कहते हैं कि तुम ये पुराना कोट देती है, किसका, मेजर पैटकॉफ का पुराना कोट इसे दे देती है कि तुम अपनी वर्दी को छुपाने के लिए इस कोट को पहन लो, जिससे कि तुम्हें बाहर के नागरिक या फिर बाहर के जो लोग हैं या फिर बाहर के जो सैनिक हैं वो तुम्हें पहचान ना पाए कि तुम दूसरी सेना के नागरिक हो। इसलिए दोस्तों ये कोट दे देती हैं। कोट देने के बाद ये सैनिक दोस्तों यहां से चला जाता है। अब एक रैना यहां पर काम करती है अलग सा, वो क्या करती है, उस कोट की जेब में क्या करती है, अपना फोटो डाल देती है। उस पर पीछे लिखती है कि मेरे चॉकलेट क्रीम सोल्जर के लिए एक नजारा। यहीं पर दोस्तों पहला एक्ट खत्म हो जाता है। अब दूसरा एक्ट जो है शुरू होता है दोस्तों चार महीने बाद। चार महीने बाद कब शुरू होता है दोस्तों, मार्च 1886 में। पहला एक्ट जो शुरू हुआ था दोस्तों वो हुआ था नवंबर 1885 में। इसके चार महीने बाद दोस्तों ये एक्ट शुरू होता है। ये एक्ट जो शुरू होता है दोस्तों एक बहुत ही सुंदर सुबह से होता है, जब कैथरीन अपने घर के कार्यों में व्यस्त होती है और ये लूका किसी ना किसी घर के कोने में छुपकर क्या कर रही है दोस्तों, ये सिगरेट पी रही है। अभी अभी घर के सारे लोगों ने नाश्ता किया है और नाश्ते के बर्तन भी अभी टेबल पर ही पड़े हुए हैं। टेबल पर बर्तन पड़े हुए हैं, तभी दोस्तों मेजर पैटकोफ जो है वार से वापस आ गए हैं। वार से वापस आने के बाद वो देखते हैं कि सभी लोग अपने अपने कामों में बिजी हैं। लूका की नजर पड़ती है मेजर पैटकोफ के ऊपर। जैसे ही वो देखती है कि मेजर पैटकोफ आ चुके हैं तो वो क्या करती है, जिस टेबल पर बर्तन पड़े हुए थे उस टेबल को साफ कर देती है। उस टेबल पर साफ करने के बाद वो मेजर पैटकोफ के लिए एक कॉफी लेकर आती है और शराब की बोतल लेकर आती है। मेजर पैटकोफ क्या करते हैं दोस्तों, शराब की बोतल को उठाते हैं और कॉफी के अंदर ही थोड़ी सी शराब मिलाते हैं और उसको पी जाते हैं। दोस्तों कैथरीन को जैसे पता चलता है कि उनके हस्बैंड वार से वापस आ गए हैं तो वो अपने हाथ में एक इलेक्ट्रॉनिक बेल लेकर आती है और अपने पति से आकर बातें करने लगती है आंगन में बैठकर ही। आंगन में बैठकर जैसे जैसे ये बातें करती रहती है कि बताओ मुझे वार में क्या क्या हुआ था, तो दोस्तों ये मेजर पैटकॉफ और इनकी वाइफ कैथरीन पैटकॉफ, ये दोनों वॉर के बारे में बातें कर रहे हैं। जैसे ही इनकी वॉर की बातें खत्म होती हैं तो ये कैथरीन जो है मेजर पैटकॉफ को बताती है कि मैंने एक इलेक्ट्रॉनिक बेल ली है। इलेक्ट्रॉनिक बेल को जैसे ही आप बजाओगे तो हमारे नौकर जो हैं हमारे पास आ जाएंगे, उन्हें आप कोई भी काम बता सकते हो। क्योंकि मैं ये इलेक्ट्रॉनिक बेल इसलिए लेकर आई हूं क्योंकि तुम जो नौकरों के पीछे चिल्लाते रहते हो ना, वो बड़ा ही असभ्य लगता है, बहुत ही बेकार लगता है। तो दोस्तों इस बात के ऊपर इस मेजर पैटकॉफ को गुस्सा आ जाता है कि कैथरीन मुझे ऐसे बोल रही है। वो कहता है कि तुम सभ्य होने की बात कर रही हो, अब मैं बताता हूं सभ्य होना क्या होता है। ये दोनों अभी दोस्तों आंगन में ही बैठे हुए हैं। अब जब जहां पर ये बैठे हुए हैं वहां पर कैथरीन के कपड़े सूख रहे हैं उसी आंगन में। ये कहता है मेजर पैटकॉफ कि एक सभ्य व्यक्ति कभी भी अपने कपड़ों को ऐसी जगह नहीं सुखाएगा जहां पर उसे दूसरे लोग देख सकें। तो तुम खुद सभ्य वाले काम नहीं करती हो। और दूसरा सभ्यता का काम एक और है जो तुम नहीं करती हो, वो है तुम्हारा रोज नहाना। एक सभ्य व्यक्ति को कभी भी रोज नहीं नहाना चाहिए, उसे ज्यादा से ज्यादा हफ्ते में एक बार नहाना चाहिए। यदि तुम मेरी बात करो, मेजर पैटकोफ अपने बारे में बोलते हैं, यदि तुम मेरी बात करो तो मैं हफ्ते में सिर्फ एक बार नहाता हूं और कभी-कभी तो वो भी नहीं नहाता, सिर्फ अपने शरीर को पोंछकर काम चलाता हूं। अब ये मेजर पैटकोफ इसका एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल देते हैं कि मेरे पिता 99 इयर्स के थे जब उनकी डेथ हुई थी और वो अपने तमाम जीवन जो है बहुत ही स्वस्थ आदमी रहे थे और अपने जीवन में वो कभी भी नहीं नहाए थे। मेजर पैटकोफ के फादर अपने जीवन में दोस्तों कभी नहीं नहाए थे, ये मेजर पैटकोफ ही बताते हैं। तो यहां पर इन्होंने एक तो कपड़े सुखाने वाला काम बताया जो असभ्य है, रोज नहाने वाला काम बताया जो असभ्य है, इन कामों को ये असभ्य बताते हैं। अब दोस्तों जैसे ही इनकी बातचीत खत्म होती है तो मेजर पैटकोफ से मिलने के लिए आता है सर्जियस सारानोफ। सर्जियस सारानोफ भी दोस्तों इस बल्गेरियन आर्मी का जो था वो मेजर था। ये दोनों आकर बातें करते हैं और आंगन में बैठकर ही ये बात कर रहे हैं अभी उन दो औरतों के बारे में जिन औरतों ने उस भगोड़े सैनिक को जो है छिपा लिया था अपने कमरे में और कैसे उसकी सहायता की, उसके बाद वो कहां पर चला गया सैनिक, उसके बारे में कुछ भी पता नहीं चला। तो वो कह रहे हैं कि बल्गेरिया की जो औरतें हैं वो इस तरह से दूसरी सेना के लोगों की मदद भी कर देती हैं। वहीं पर दोस्तों ये बात जो है कैथरीन सुन लेती है और सुनने के बाद घबरा जाती है कि ये बातें तो हमारे बारे में ही हो रही हैं। यदि इन दोनों को पता चला कि ऐसा काम हम दोनों ने किया है, कैथरीन ने और रेना ने, तो ये दोनों हमें मार डालेंगे। तो दोस्तों ये थोड़ी सी घबरा जाती है। अब इस मेजर पैटकोफ से दोस्तों ये डिमांड करता है सर्जियस किस चीज की, अपने प्रमोशन की। जैसे ही ये अपने प्रमोशन की डिमांड करता है तो ये बात दोस्तों मेजर पैटकोफ को पसंद नहीं आती, क्योंकि कोई भी छोटा सा काम हो, चाहे वॉर हो चाहे कोई और छोटा सा काम हो, ये सर्जियस जो है अपने प्रमोशन मांगने लग जाता है और ये बात मेजर पैटकोफ को बिल्कुल भी पसंद नहीं है।
अब दोस्तों इस सर्जियस को गुस्सा आ जाता है तो ये आर्मी से जो है रिजाइन दे देता है। वही कहता है कि आर्मी जो है एक बहुत ही बेकार प्रोफेशन है, यहां पर अपने से कमजोर लोगों को मारना पड़ता है, बहुत ही निर्दयता का काम है। अब ये सर्जियस जाता है किसके पास दोस्तों, कैथरीन के पास जाता है और इससे बातें करने लगता है कि अब जो है मैं किसी आर्मी का जो है ऑफिसर नहीं हूं, कोई भी किसी भी तरह की मैं पोस्ट को होल्ड नहीं करता हूं क्योंकि मैंने आर्मी से रिजाइन दे दिया है। वहां पर जो है मुझे वो प्रोफेशन पसंद नहीं है, वहां पर निर्दयता से लोगों को मारना पड़ता है और ये चीज मुझे पसंद नहीं है, इसलिए मैंने जो है सर्जियस ने सर्जियस कहता है मैंने जो है त्यागपत्र दे दिया है सेना से। तभी दोस्तों रैना वहां पर आ जाती है तो कैथरीन वहां से चली जाती है। रैना के आने के बाद रैना और सर्जियस उस कमरे में दोनों अकेले रह जाते हैं और ये हायर लव की बातें करने लगते हैं। बातें करने के बाद दोस्तों सर्जियस और रैना का प्लान बनता है घूमने का। अब ये रैना अपने कमरे में तैयार होने के लिए चली जाती है, अपना हैट वगैरह लेने के लिए, मेकअप वगैरह करने के लिए चली जाती है। तभी दोस्तों इस सर्जियस की निगाह पड़ती है इस लूका पर। लूका को देखने के बाद ये सोचता है कि ये कितनी सुंदर लड़की है, काश मैं इसे पटा पाता। तो ये सर्जियस जाता है दोस्तों इस लूका के पास और बात करता है हायर लव के बारे में। कहता है कि क्या तुम हायर लव के बारे में जानती हो? तो लूका इसका आंसर नहीं में देती है। अब ये सर्जियस जो है दोस्तों इस लूका का हाथ पकड़ लेता है और उसे अपने बाहों में भरने की कोशिश करता है। तो लूका अच्छी तरह से जानती है कि सर्जियस जो है वो उससे क्या चाहता है। अब ये सोचती है लूका की मैं भी यही चाहती हूं कि जो तुम करना चाहते हो, लेकिन मैं तुम्हें फंसा के रहूंगी अपने जाल में। ये लूका इस सर्जियस से कहती है अब कि क्या तुम एक गरीब लड़की से शादी कर सकते हो? तो ये सर्जियस कहता है कि मैं करना तो चाहता हूं, लेकिन मेरी सगाई एक बोरिंग लड़की रैना से हो गई है और मैं उसके साथ नहीं रहना चाहता हूं। तो लूका को दोस्तों यहां पर मौका मिल जाता है। लूका कहती है कि जिससे तुम्हारी सगाई हुई है ना रैना, जब तुम वॉर में थे तो उसका अफेयर है ना किसी और के साथ चल रहा था, जबकि इसके पास लूका के पास कोई प्रमाण नहीं है इस बात का, सबूत नहीं है कि उसका अफेयर किसी के साथ चल रहा था। उसने एक सैनिक की मदद भी की थी जब तुम वॉर में थे। तो ये बात सुनकर दोस्तों सर्जियस को दोस्तों बहुत ही ज्यादा बुरा लगता है। तभी दोस्तों रैना वहां पर आ जाती है और इन दोनों की सारी बातों को सुन लेती है कि जो सर्जियस है वो लूका से शादी करने की बातें कर रहा है, लेकिन वो उससे कुछ नहीं बोलती। तभी दोस्तों वो सैनिक जिसको कैथरीन और रेना इन दोनों ने कोट दिया था, वो इस कोट को वापस करने के लिए आता है और लूका उसे आते हुए देख लेती है। लूका जाती है दौड़कर किसके पास, अपनी मालकिन के पास जाती है और कहती है कि मालकिन, जिस सैनिक को आपने मालिक का कोट दिया था ना, वो सैनिक तुम्हारा कोट लौटाने के लिए आया है। कैथरीन ये बात सुनकर बहुत ही डर जाती है, वो दौड़ के जाती है उस सैनिक के पास और कहती है कि तुम कोट जो दो और जल्दी से यहां से निकल लो, यदि मेरे हस्बैंड ने आपको देख लिया ना तो बहुत ही ज्यादा मुसीबत हो जाएगी। तो वो कहता है कि मेरा यहां पर आने का और कोई पर्पस नहीं था, मैं तो सिर्फ आपका कोट लौटाने के लिए आया हूं। तो दोस्तों ये दोनों कैथरीन और वो सैनिक बातें कर रहे हैं, तो मेजर पैटकोफ जो है उसको देख लेते हैं, देख लेते हैं। अब वो उसको पहचान लेते हैं कि ये कौन है। अब ये कैथरीन जो है वहां पर बहुत ज्यादा डर जाती है। ये और कोई नहीं दोस्तों, कैप्टन ब्लेंडसली है, कैप्टन ब्लेंडसली है। और यहां पर मेजर पैटकोफ इससे कहते हैं कि अरे कैप्टन साहब अंदर आइए, हमारा तो सौभाग्य है कि आप हमारे घर पर आए। तो ये कैथरीन को इस ब्लेंडसली का दोस्तों इंट्रोडक्शन देते हैं। ये कहते हैं कि ये कैप्टन साहब हैं, इन्होंने जो है वॉर को खत्म करने में बहुत ही बड़ा रोल निभाया है, इन्होंने दोनों देशों के बीच में संधि कराई है और इनका बहुत बड़ा रोल है इस वॉर को फिनिश कराने में। तो वो इससे रिक्वेस्ट करते हैं, कौन? मेजर पैटकोफ जो है रिक्वेस्ट करते हैं किससे? बिलेंटसली से, कि जब तक आप स्विट्जरलैंड वापस नहीं जाते आप हमारे घर में मेहमान बनकर ही रहिए। ठीक है दोस्तों, तो ये रेडी नहीं होता, नहीं मुझे वापस जाना है अपने देश। तो दोस्तों इसको रेना देख लेती है। यहां पर रेना कहती है ओ माय चॉकलेट क्रीम सोल्जर। वो आती है इसके पास और कहती है कि नहीं मेरी बात आप मान लो, मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूं आप थोड़े दिन के लिए हमारे घर पर रुक जाओ। तो बिलेंटसली जो है दोस्तों इस रेना की बातें मानकर वहां पर रुक जाता है। अब दोस्तों यहां पर सेकंड सीन जो है वो खत्म हो जाता है। तो सेकंड एक्ट जो है दोस्तों खत्म हो गया। अब थर्ड एक्ट जो है वो शुरू होता है। थर्ड एक्ट की शुरुआत होती है दोस्तों लाइब्रेरी से। मेजर पैटकॉफ के घर में एक लाइब्रेरी है जहां पर कुछ फटी पुरानी किताबें अब रहती हैं और न्यूज़पेपर सिर्फ पड़ा हुआ होता है। वहां पर लोग आजकल पढ़ते तो नहीं है लेकिन वहां पर बैठकर बातें करते हैं। तो दोस्तों ये रेना क्या करती है, कैप्टन ब्लेंडसली को वहीं पर ले जाती है, उस लाइब्रेरी के अंदर ले जाती है और वहां पर जाकर बातचीत करने लगती है। बातचीत करने के दौरान ये रैना जो है ब्लेंडसली से पूछती है कि जो तुम्हें मैंने फोटो दिया था कोट की जेब में डालकर, क्या तुमने वो देखा था? तो ये ब्लेंडसली दोस्तों मना कर देता है कि नहीं, मैंने कोई भी फोटो उस कोट की जेब में नहीं देखा, क्योंकि मुझे चिंता थी कि जिन औरतों ने मेरी इतनी मदद की है कहीं मेरा मेरे से वो कोट फट ना जाए, इसलिए मैंने वो कोट जो है गिरवी रख दिया था। तो मेरे को ये कोट अब आपको वापस देना था, इसलिए मैं वापस देने के लिए आया हूं। तो ये रैना जो है प्यार भरी नाराजगी जताती है किसके ऊपर दोस्तों, कैप्टन ब्लेंडसली के ऊपर, कि उसके फोटो को उसने देखा तक नहीं। लेकिन दोस्तों कैप्टन ब्लेंसली को तो पता ही नहीं था कि उसके अंदर कोई फोटो रखा हुआ है। तभी दोस्तों इन दोनों की बातें हो रही हैं, वहां पर कौन आ जाता है दोस्तों, सर्जियस आ जाता है। और सर्जियस आकर ये कहता है कि ये कैप्टन ब्लेंसली जो है वही भगोड़ा सैनिक है, मुझे लूका ने बताया है कि तुमने इसकी कैसे मदद की थी अपने कमरे में छुपाकर, मैं जानता हूं तुम्हारा कोई ना कोई संबंध इस सैनिक से जरूर है। और दोस्तों ये आ, कैप्टन ब्लेंसली को जो सर्जियस है ये एक लड़ाई का चुनौती दे देता है, ड्यूल के लिए चुनौती दे देता है कि मैं तुमसे लड़ना चाहता हूं। तो ब्लेंसली कहता है कि मेरी जो हेल्प की थी ना रैना ने, वो गन पॉइंट पे की थी, मेरी वो मदद नहीं करना चाहती थी, लेकिन मैंने जब अपने गन पॉइंट पर उसको रखा था तब उसने जाकर मेरी मदद की थी। तभी दोस्तों इन दोनों की बहस होने लगती है, इन दोनों की बहस हो रही है, इस बहस के बीच में रैना कूद जाती है। रैना कहती है इस सर्जियस से कि तुम शादी तो मुझसे कर रहे हो, लेकिन शादी की बातें किससे कर रहे हो, लूका से कर रहे हो। उससे कह रहे हो कि मेरी शादी एक बोरिंग लड़की से हो रही है, मैं तुम्हें बोरिंग लगती हूं। तो यानी कि सारी की सारी पोल पट्टी जो है दोस्तों इस सर्जियस की खुल जाती है। अब ये सर्जियस एक्सेप्ट कर लेता है कि मैं शादी जो है वो लूका से करना चाहता हूं। अब ये दोनों दोस्तों ब्लेंसली और रैना एक दूसरे को पसंद करते हैं, तो ये भी एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं। तो यहां पर दो जोड़े बन गए, पहला रैना का और ब्लेंसली का, दूसरा लूका का और सर्जियस का। दोस्तों अब ये रैना के जो फादर हैं मेजर पैटकोफ, उन्हें भी इस रिश्ते से कोई भी आपत्ति नहीं है, क्योंकि जो कैप्टन ब्लेंसली है उसके पिता की अभी अभी रिसेंटली डेथ हुई है और उस डेथ के बाद जो है उसके पिता उसके लिए बहुत सारी संपत्ति छोड़कर गए हैं, तो ये भी एक बहुत अमीर आदमी है, तो इसीलिए रैना के फादर भी मान जाते हैं। अब रैना की शादी ब्लेंसली के साथ, लूका की शादी सर्जियस के साथ कर दी जाती है। इसी के साथ दोस्तों ये कहानी जो है खत्म हो जाती है। I hope दोस्तों ये सारी की सारी कहानी जो मैंने आपको समझाई है ये आपको समझ में आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।